बारिश के बाद सब्जियों के दाम में जबरदस्त उछाल हुआ है और मध्यवर्गीय और गरीब परिवारों के लिए ये मुसीबत बन चुकी है। वहीं सब्जी मंडी में ग्राहकों की संख्या कम हो गई है, मंडी सूनी पड़ी हुई है, दुकानदार ग्राहकों के इंतजार में बैठे हुए हैं। पचास फीसदी से ज्यादा उछाल होने से दुकानदारों की चिंताएं भी बढ़ गई हैं। रिपोर्ट देखिए।
प्रदेश में मानसून का दौर स्टार्ट होने के साथ ही अब मंडियों में या सब्जियों के दाम की बात करें तो सब्जियों के दाम में काफ़ी उछाल आया है और ये कहीं न कहीं मध्यम वर्गीय और गरीब परिवार के लोगों की जेब पर बड़ी मार डाल रहा है। मंडी में आप इस वक्त देखें जो बाज़ार हमेशा भरा रहता था वो मंडी भी किस तरह से सूनी दिखाई दे रही है, ये आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर है। उदयपुर की सब्जी मंडी में हम इस वक्त हैं और आप देखिए जिस तरह यहाँ सब्जी मंडी में सब्जियों के काउंटर्स पर ग्राहक नज़र नहीं आ रहे, ये कहीं ना कहीं बढ़ती इस महंगाई से आ, बारिश के बाद सब्जियों में के दामों में जो उछाल आया है उसका यह नतीजा नज़र आ रहा है। यहाँ पर फल सब्जी मंडी में हम इस वक्त हैं और यहाँ पर जो इनके सब्जी मंडी के जो व्यापार संघ के जो अध्यक्ष हैं हम उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे बात करेंगे किस तरह का इस बार मानसून सर बारिश शुरू हो चुकी है, किस तरह का उछाल सब्जियों के दामों में देखने को मिला है?
रसोई का बजट पूरी तरह बिगड़ चुका है। इस, इस बार मानसून जैसे सीज़न चेंज होती है तो अमूमन महंगा रहता ही रहता है, पर थोड़े सावो भी सावे भी स्टार्ट हुए हैं, शादियाँ चालू हुई है। अब टमाटर, धनिया, मिर्ची ऐसी बेसिक चीज़ें होती हैं जो हर घर में अगर सब्जी ना भी कोई डले तो पर, पर मसाले की चीज़ें चाहिए होती है। जो टमाटर अमूमन बीस पच्चीस रुपये किलो रिटेल चल रहा था, वर्तमान में अस्सी से पचासी रुपये किलो, नब्बे रुपये किलो, सत्तर रुपये किलो तक टमाटर की पोजीशन हो गई है। तो तीन से चार गुना। मिर्ची साठ, सत्तर, अस्सी रुपये किलो। अब धनिया का ये सीन चलता है, बारिश तेज़ आ जाती है तो डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये तक धनिया पहुंच जाता है। आज भी जैसे मार्केट में धनिया सवा सौ, डेढ़ सौ रुपये तक वो बिका है। और अमूमन सारी सब्जियां साठ सत्तर रुपये किलो से अस्सी रुपये किलो से ए ग्रेड क्वालिटी जो है वो ऊपर ही चल रही है अभी।
कितना परसेंट इजाफा मान सकते
हाँ तो फिफ्टी परसेंट बल्कि हंड्रेड परसेंट आप मान के चलो कि भाव में बढ़त हुई है। और अभी कुछ दिन अभी शादियाँ भी हैं तो भाव गिरने का चांसेस थोड़ी कम है और बारिशें चल रही हैं तो फसलों पे क्या है फ़र्क पड़ता ही है। बाहर से आने वाली जो माल है उनमें खराबा भी ज़्यादा होता है और आवक भी कुछ कम हो जाती है। तो अभी काफ़ी कुछ लोकल माल के ऊपर डिपेंड करता है। हालांकि टमाटर वगैरह जो है नासिक है, महाराष्ट्र है या बेंगलोर साइड से जो आ रहे हैं तो उनका ट्रांसपोर्टेशन ही इतना लगता है कि कि भाव न चाहते हुए भी वो महंगाई को अपने को सहन करना ही पड़ रहा है।
हैं? ये आम जनता पर सीधी मार है जेब पर, कस्टमर्स भी अब थोड़ा ऐसे हो रहे होंगे। पिछले एक महीने से जो भाव में ये बढ़ोतरी हुई है, एक महीने के पिछले एक महीने के भाव और अब कब तक वापस नॉर्मल हो जाएगा?
ये लगभग लगभग आप समझिए पंद्रह बीस दिन कम से कम लगेंगे। फिर भी मानसून के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करता है। अगर हम तो कहते हैं कि बारिश बहुत अच्छी आनी चाहिए कि ठीक है, कुछ दिन की तकलीफ होती है भाव में या किसमें, पर वो आने वाली फसलें अपने लिए अच्छी भी होती है और राहत भरी भी होती है। पर अगर अब ये बारिश अगर नहीं आती है और उमस भरा दौर ये चलता है तो इसमें कुछ सब्जियों की पैदावार एकदम बम्पर रूप से होती है, तो फिर राहत मिलती है। जैसे अभी लकड़ी ककड़ी हो गई, लौकी हो गई, दो चार ऐसी सब्जियां हैं जिनकी पैदावार कुछ अभी ज़्यादा कुछ अच्छी हो रही है, तो दूसरी सब्जियों पे उसका फ़र्क पड़ा है, थोड़ा भाव में थोड़ी सी राहत तो मिली है अभी।
बिल्कुल आप देख सकते हैं जिस तरह से बारिश का दौर शुरू हुआ है उसके बाद से यहाँ पर सब्जियों के जो दाम है उसमें एकदम से उछाल देखने को मिला है। कस्टमर्स क्या सोचते हैं, कस्टमर्स पर इसका क्या प्रभाव पड़ा है, ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि कस्टमर एक्चुअल में आज यहाँ पर अब क्या सोच रहे हैं, कितना वो हुआ है। कस्टमर्स जो आ रहे हैं सर आपके पास सब्जियों खरीदने के लिए, मतलब बिक्री में कितना फ़र्क पड़ा है इस उछाल के बाद?
फिफ्टी परसेंट फ़र्क पड़ चुका है। क्योंकि परचेसिंग तो हो रही है मगर माल बिक नहीं रहा है, क्योंकि माल महंगा है इसीलिए लोग पीछे हट रहे हैं, क्योंकि टमाटर भी महंगे हैं, सब सब्जी ऑलमोस्ट सौ अस्सी सौ रुपये किलो हम सब पहुंच चुकी है, तो इस हिसाब से वो थोड़ा लेने में थोड़ा वो कर रहे हैं।
परचेजिंग नहीं हो रही? मध्यम वर्गीय परिवार जो हैं, जो गरीब परिवार हैं, उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो गई होगी।
उनके लिए तो बहुत मुश्किल होगी सर, क्योंकि आज सब्जी के बिना तो काम चलता नहीं है किसी का भी।
होटल इंडस्ट्रीज़ में तो फिर भी जारी होगी।
हाँ, उसमें जाती है मगर उसमें भी काफ़ी हद तक उन्होंने कम कर दिया क्वांटिटी, बोला क्योंकि महंगा है माल इसीलिए क्वांटिटी उन्होंने कम कर दी है।
कितने परसेंट इजाफा है इसमें, मतलब रेट्स में?
रेट्स में तो सब भैया फिफ्टी सिक्सटी परसेंट इजाफा है अभी।
बिल्कुल आप देखें सब्जियों के जो दाम हैं, बारिश के बाद से जो उछाल मारा है सब्जियों के दाम ने, वो पचास प्रतिशत से अधिक सब्जियों के दाम बढ़े हैं और 50 प्रतिशत से अधिक सब्जियों के दाम बढ़ने से मध्यम वर्गीय और गरीब परिवार के जो लोग हैं उनकी जेब पर इसका सीधा असर आया है। मंडी में आते हैं तो लोगों को जो वो, आ, ये जो टमाटर सजे हुए नज़र आते हैं, ये उन्हें आंख दिखाते दिखाई दे रहे हैं। टमाटर लाल लाल रंग की अगर आंख दिखा रहे हैं, डरा रहे हो मानो, ऐसा लग रहा है। और उसके साथ ही जिस तरह से रूटीन की जो सब्जी है उनके भी दाम बढ़ चुके हैं। अगर हम यूं सब्जियों की बात करें तो 50 प्रतिशत से अधिक जो है वो दाम, सब्जियों के दाम बढ़े हैं। लेकिन टमाटर का भाव अगर हम बात करें तो आज से एक महीने पहले जो टमाटर 20 रुपये किलो बिक रहे थे वो आज 80 रुपये किलो हैं, यानी कि चार गुना दाम जो हैं वो टमाटर के बढ़ चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो टमाटर है और दूसरी जो रूटीन की सब्जियां हैं ये आम जीवन को प्रभावित करती नज़र आ रही है और आने वाले 15 से 20 दिन तक इसी तरह का सिलसिला चलता रहेगा। मानसून पर डिपेंड करता है कि अगर मानसून रुकता है या बारिश का दौर खत्म होता है तो ये सब्जियां फिर से सस्ती हो सकती है। उदयपुर से।
अजमेर।